वीडियो में जानेंगे CA exam January 2025 का exam form filling कब से start हो सकता है ध्यान से बाते को सुन लीजिए का बच्चे के मन में doubt आ रहा है कि exam form filling कब से start हो सकता है CA foundation और CA intermediate January 2025 का सबसे पहले आप लोग के जानकारी के लिए बता दे CA intermediate January 2025 का registration करने का आखरी डेट क्या था registration करने का आखरी डेट एक में 2024 था जो बच्चे एक में 2024 तक registration कर लिए है वही बच्चे CA intermediate January 2025 का exam दे सकते हैं और साथ में ऐसे भी बच्चे जो repeater होंगे वो लोग भी exam form fill करके exam में appear कर सकते हैं intermediate January 2025 का आयोग की doubt clear हो रहा होगा इसके बाद बात कर लेते CA foundation January 2025 का registration करने का आखरी डेट एक सेप्टेंबर 2024 हो सकता है एक सेप्टेंबर 2024 तर जो बच्चे registration करनेंगे वही बच्चे CA foundation का exam January 2025 में दे सकते registration कैसे करना वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा और करना वीडियो का link आपको description में मिल जाएगा अब जो बच्चे डेपिटर होंगे दुबारा से registration नहीं करवाना आयोप की doubt क्लियर हो रहा होगा अब बात कर लेते हैं exam form filling कब से start हो सकता है exam form filling start हो सकता है CA foundation और CA intermediate का number के मंत में कौन से मंत में नौमबर के मंत में यह चीज़ याद रखना है कोई कुछ भी बोले कि start हो गया कल के date में परसों के date में नहीं बच्चो नौमबर के मंत में यह start होगा ज्यादा chances है आयोप की आपका doubt क्लियर होगा जैसे ही exam form filling start होगा चार्टे स्टरी सबसे पहले वीडियो बना करके अपडेट कर देगा साथ में कैसे exam form fill करना तो अभी से चैनल पे नए हो सबस्क्राइब जरूर कर जाते हैं आप लोग मिस नहीं करों इसलिए पुराने हो सबस्क्राइब की हुए देख लेना बिल नोटिपिकेशन ओन है या नहीं है बिल नोटिपिकेशन ओन नहीं है तो उसको दवा हो तो चैनल पे अभी तक सबस्क्राइब नहीं कियो तो सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा फ्लीज बच्चों सबस्क्राइब कीजिए कोई भी एडिशनल डाउट है यूटूब कॉमेंट बॉक्स ओपन है आप वहाँ पर मुझसे पूछ सकते हो